खेलो मेट् millet सेलूलॉीट पर राइज में हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक स्पोईलेर अएलर्ड है आपको आगे वीडियो में स्पोईलर्स मिल सकते हैं सो मेट भोला का ओफिशिल फुल ट्रेलर रिलीज हो चुका है और ट्रेलर बहुत आसम है मूवी भी बहुत जल्ड रिलीज होने वाली है कैथी में दिल्ली की बैक स्टोरी लिमिटेड थी ज्यादा नहीं दिखाया गया था दिल्ली एक दूसरे क्यारेक्टर को अपने अतीत क बारे में थोड़ा सा बताता है कि वो किस वज़े से और कैसे जेल में गया और अपनी बेटी की बारे में बताता है अपनी बेटी को पहली बार देखने जा रहा होता है उसके बेटी को पता ही नहीं होता है कि उसके पापा है ये काफी इमोशनल था और भोला में भी ऐसा ही होने वाला है भोला अपनी बेटी को पहली बार देखेगा और मिलेगा तो ये काफी emotional होगा लेकिन भोला की backstory थोड़ी बहुत दिखाई जाएगी flashback के scenes दिखाए जाएगे movie के गाने में flashback के scene हमें दिख रहे हैं और भोला को jail के अंदर भी दिखाया जाएगा जेल से वो जब रिहा होगा और रिहाई वाला भी scene है तो भोला की backstory establish की जाई अगर भोला की backstory अलग से establish की जा रही है तो आगे universe बढ़ने के chance है कैथी में दिल्ली के हाथों में कोई अलग से हथियार नहीं था लेकिन भोला के हाथों में त्रिशूल है यह त्रिशूल भोला के characteristic values को बढ़ा रही है और साथ में action भी और ज्यादा aggressive हो जाता है official poster में भी त्रिशूल है और trailers के शुरुवाती scenes में हम त्रिशूल नहीं देख रहे हैं लेकिन आखिर के scenes में और ज्यादा से ज्यादा actions में त्रिशूल का इस्तमाल भोला कर रहा है जो काफी amazing लग रहा है criminal काफी high tech हथियार और vehicles यूज़ कर रहे हैं लेकिन भोला त्रिशूल से ही उन्हें धूर चटा रहा है जो theater hall में देखना काफी amazing होगा criminal काफी high tech भी है और ज्यादा खतरनाग भी है खुंखार भी है वो बिल्कुल ही निर्दई है क्योंकि एक महिला IPS police officer को इतने सारे लोग मिलकर बालों को पकड़के खीच कर उन्हें घसीट कर ले जाए है इस scene से पता चलता है कि वो कितने हैवान है ये त्रिशूल भोला के हाथों में कैसे आएगा ये देखना भी काफी interesting होगा और BGM भी बहुत जबरदस लग रहा है सो मेर आप रेडी हो जाए है सौ शैतानों के ओपर भोला अपने त्रिशूल के साथ यम्राज बनकर टूटेगा मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियों में तब तक आप अपना बिलकुल खयाल रखिए और मेरी चैनल सलोलोड बरडा इसको सब्सक्राइब करना बिलकुल अभी मत भूलिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो have a great time thank you so much